जाने कब है साल का आखिरी सूर्य ग्रहण। गर्भवती महिला इस सूर्य ग्रहण में अपना यह सावधानी। तो हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व्हाट्सएप और फेसबुक सभी जगह। और हमारे लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।
सुई धागा का उपयोग भी इस समय के दौरान निषिद्ध माना जाता है। ग्रहण की अवधि के दौरान भगवान का नाम लेने के अलावा कुछ नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण को खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए क्योंकि यह हानिकारक भी हो सकता है। सूर्य ग्रहण को कभी भी खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए क्योंकि इससे आंखों की रोशनी खराब हो सकती है। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को सोने की सलाह नहीं दी जाती है और उसे फर्श पर फैली घास पर बैठना चाहिए। सूर्य ग्रहण के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान करने की सलाह दी जाती है। सूर्य ग्रहण पर बन रहा है खतरनाक योग। सूर्य ग्रहण के दौरान गुरु चांडाल योग भी बनने जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र में इस योग को खतरनाक योगों में से एक माना जाता है। इस दिन राहु की दृष्टि बृहस्पति पर रहती है। बृहस्पति मकर राशि में शनि के साथ विराजमान है। जिन लोगों का जन्म कुंडली में पहले से ही गुरु चांडाल योग बनकर बैठा हुआ है, उन्हें विशेष रूप से सावधानी बरतने की जरूरत है। भारतीय समय के अनुसार यह सूर्य ग्रहण सात बजकर तीन मिनट से शुरू होगा, जो रात बारह बजकर तेईस मिनट पर खत्म हो जाएगा। सूर्य ग्रहण की अवधि लगभग पाँच घंटे रहेगी। यह सूर्य ग्रहण दक्षिणी अफ्रीका, अधिकांश दक्षिण अमेरिका, प्रशांत महासागर, अंटार्कटिक, हिंद महासागर, अंटार्कटिका में पूर्ण रूप से दिखाई देगा। सूर्य ग्रहण 2020 को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि आने वाली वीडियो में हम सूर्य ग्रहण से संबंधित आपको नई अपडेट देते रहे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।